आज हम लोग बात करेंगे reaction with ammonia and their derivative. कहने का मतलब क्या है, एल्डिहाइड कीटोन की जो न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन थी उसमें अब जो होगी वो लास्ट रिएक्शन ही होगी लगभग। आप आज के बाद और इस रिएक्शन के बाद हम लोग फिर नेक्स्ट रिएक्शन पढ़ेंगे रिडक्शन एंड ऑक्सीडेशन। बट ये लास्ट रिएक्शन हम लोग अच्छे से इसको देखते हैं, फिर इसके बाद हम लोग देखते हैं क्या क्या होने वाला है। पहले तो हम लोग ammonia से कराएंगे, उसके बाद उसके डेरिवेटिव से। बच्चों सबसे पहले आप लोगों को बता दूं ammonia होता क्या है, मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ। ammonia का मतलब होता है बच्चों एन एच थ्री। ओके, अगर यहाँ पे देखा जाए तो नाइट्रोजन के पास एक लोन पेयर होता है और इस तरह से तीन हाइड्रोजन होते हैं। सभी को पता होना चाहिए, किसी भी स्टूडेंट्स को नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए जिसको ना पता हो। ओके, अब होता क्या है, एक हाइड्रोजन को सब्सटीट्यूट करके इस हाइड्रोजन की जगह मैं मान लो जेड लगा दूं तो क्या हो जाएगा, ये बच्चों हो जाएगा ammonia का डेरिवेटिव। कहने का मतलब एक हाइड्रोजन को रिप्लेस करके उसकी जगह डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप का ऐड होना ही क्या हो जाता है, डेरिवेटिव ऑफ ammonia। सिंपली तो इसको हम लोग क्या कह देंगे, एक वर्ड में ऐसे भी लिख सकते हैं बच्चों, एच एन एच जेड इस तरह से। ओके, क्योंकि है क्या, मैं अभी बता दूंगा आप लोगों को ऐसा मैंने क्यों लिखा है, सिंपली अभी आपको समझ में आ जाएगा। क्योंकि इसकी जब मैकेनिज्म मैं बताऊंगा एल्डिहाइड और कीटोन्स पे इसकी मैकेनिज्म को जब क्लियर करूंगा तो ये आपको पता चल जाएगा कि ऐसा क्यों लिखा गया है। ओके, तो देखिएगा बच्चों, ले लीजिएगा, मान लो कि ये आपने कोई कार्बोनिल कंपाउंड लिया कुछ इस तरह से, <clears throat> ध्यान से देखिएगा, C double bond O, this is a carbonyl compound and reaction with किससे करेंगे, एन एच जेड से। ओके बच्चों, बस होता क्या है आपको क्लियर है, nitrogen is a more electronegative as compare to hydrogen, तो इसके पास होगा पार्शियली निगेटिव और बच्चों इसके पास होगा पार्शियली पॉजिटिव। ओके, आपको भी पता है oxygen have a lone pair, यानी कि ऑक्सीजन के पास क्या होते हैं, फ्री एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, जो कि क्या करेगा, ये इलेक्ट्रॉन अपने इसको प्रोवाइड करेगा। बच्चों जैसे ही इसको प्रोवाइड करेगा तुरंत ये क्या करेगा, अपना इस बॉन्ड को तोड़ देगा, यानी कि इस बॉन्ड को तोड़ने का मतलब क्या है, ये अपने इलेक्ट्रॉन शिफ्ट कर लेगा इस नाइट्रोजन की तरफ। ठीक है, नाइट्रोजन अपने इलेक्ट्रॉन शिफ्ट कर लेगा और हाइड्रोजन इसके साथ चला जाएगा, कुछ इस तरह से। ध्यान से देखिएगा, देखिएगा जैसे ही ऑक्सीजन बच्चों यहाँ पे आएगा तो यहाँ इस पे आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज और इसके साथ हाइड्रोजन आ गया, समझ लीजिएगा। और यहाँ पे क्या आपके पास बता बचा है, एन एच जेड पे माइनस चार्ज। ओके, अब देखो ऑक्सीजन ने क्या किया था, अपना इलेक्ट्रॉन यहाँ पे डबल बॉन्ड है, अभी मैं बताऊंगा क्या हो रहा है। ऑक्सीजन ने अपने इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन को डोनेट किया और उसको अपनी ओर अप्रोच किया, तो उसके पास बच्चों कैसा चार्ज आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। और जैसे ही पॉजिटिव चार्ज आएगा तो ये अपने इलेक्ट्रॉन खींच लेगा, मतलब अपने बॉन्ड को ब्रेक कर लेगा, ये इलेक्ट्रॉन्स खींच लेगा, तो इस पे कैसा चार्ज आएगा बच्चों, पॉजिटिव आएगा और जाकर के इसका सपोर्ट करेगा कुछ ये एन एच जेड। आपके पास जो सीन क्रिएशन होगा वो कुछ इस, कुछ इस तरह से होगा। ध्यान से देखो क्या होने वाला है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स, बस आपको देखना है। देखिएगा यहाँ पे ऑक्सीजन और प्लस इस पे कौन ऐड हो गया, N H and Z. Okay, इस तरह से बच्चों एक हमारा सीन क्रिएट हुआ जाके, इसको हम लोग कैसे कर सकते हैं, यहाँ से देखो ओ एच और ये हाइड्रोजन मिलकर के बच्चों एक बहुत ही अच्छा बेटर लिविंग ग्रुप बन गया, मतलब वाटर रिलीज हो गया आपका। अब जब वाटर रिलीज हो जाएगा तो आप लोग बताइएगा, यहाँ पर ये बॉन्ड फ्री हुआ कार्बन का, एक यहाँ पे ये फ्री हुआ नाइट्रोजन, तो ये क्या करेगा, कार्बन टू नाइट्रोजन बच्चों यहाँ पे शिफ्ट कर लेगा कुछ इस तरह से। ध्यान से देखो, इधर दो वैलेंसी कार्बन के साथ कैसा हो जाएगा, एन एन हाइड्रोजन निकल गया, केवल जेड, कुछ इस तरह की स्पीसीज बनेगी। बस इतना सा अगर आप लोग समझ गए तो अब हमको क्या करना है, हाइड्रोजन को हटा करके उसकी जगह डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप को बच्चों एडजस्ट करना है और उसके नाम लिखने हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे, आपके बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। ध्यान से देखिएगा, ये स्पीसीज बनी है बट यहाँ पे जेड है, ये जेड आपका सब्सटीट्यूटेड है, इसकी जगह हम लोग डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप को एडजस्ट करेंगे और उसके फिर नाम देखेंगे जो कि बहुत ही इंटरेस्टेड होंगे। तब तक चाहो तो इसका बच्चों स्क्रीनशॉट आप लोग ले सकते हो। ओके, तो देखिएगा अब हम लोग इनके नाम लिख लेते हैं बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा। मैं सब्सटीट्यूट करूंगा और आप लोग उसका नाम लिखते जाएंगे। तो आपके पास क्या बन के आया था, ध्यान से देखो, यहाँ पे carbon double bond N Z ये आया था बन करके मेन कंपाउंड। ओके, ये डेरिवेटिव ऑफ ammonia आया था जो कि आप लोगों ने कार्बोनिल के साथ क्या किया था, रिएक्शन किया था। अब देखो इससे नेम कैसे लिखते हैं, इस जेड की जगह हम लोग सब्सटीट्यूट करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल पहला कंपाउंड जो है हमारा क्या बनने वाला, सी डबल बॉन्ड एन, इस जेड की जगह बच्चों हम लोग एक हाइड्रोजन सब्सटीट्यूट कर देते हैं। ओके, तो जब एक हाइड्रोजन सब्सटीट्यूट करते हैं तो इसका नेम होता है imine. क्या होता है, I M I N E, imine कैसे हो या imine कह दो, जो, जो भी आप लोगों को प्रोनाउंसिएशन करना हो कर लीजिएगा, ठीक है। क्या किया मैंने, इस जेड की जगह एच का सब्सटीट्यूशन किया तो यहाँ से imine का फॉर्मेशन हुआ। ऐसे ही बच्चों अगर हम लोग यहीं पे दूसरा कंपाउंड क्या है, कुछ इस तरह से अगर हम लोग इस जेड को किससे सब्सटीट्यूट कर दें, स्टूडेंट are से सब्सटीट्यूट कर देते हैं, तो आप लोग इसको क्या कहोगे, substituted imine. क्या बोलते हैं, substituted amine, substituted amine, या इसको एक और नाम से जानते हैं हम लोग, क्या कहते हैं, सिफ बेस बोलते हैं इसको बच्चों, सिफ बेस। एनसीईआरटी में आपके बहुत ही अच्छे से गिवन होगा, आप लोग उसको अच्छे से देख लीजिएगा किस तरह से यहाँ पे ये कंपाउंड का फॉर्मेशन हुआ और उसके बाद जेड से क्या किस तरह से डेरिवेटिव बन रहे हैं। तो दो कंपाउंड बच्चों आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। थर्ड में अगर हम लोग बात करें यहीं पे, तीसरा हम लोग किसको सब्सटीट्यूट कर दें, मान लो कि सी डबल बॉन्ड एन, इस जेड को रिप्लेस कर दें ओ एच से, तो बच्चों इसको हम लोग कहते हैं oxime. क्या बोलते हैं, oxime. बहुत सारे लोग oxime भी कहते हैं, oxime कहते हैं, जो भी प्रोनाउंसिएट कर लो कोई दिक्कत नहीं है। बताइए बच्चों कोई प्रॉब्लम हुई है आप लोगों को? बिल्कुल नहीं। चलो फोर्थ नंबर देख लेते हैं यहीं पे, अगर हम लोग इसको किससे कर दें, देखिएगा कुछ इस तरह से सी डबल बॉन्ड एन, इस जेड को हम लोग एन एच टू कुछ इस तरह से कर देते हैं। ये देखिए एन एच टू है ना। अब होता क्या है, इसको हम लोग कहते हैं hydrozone. बच्चों ध्यान से समझ लीजिएगा, hydrozone क्या बोलेंगे इसको, hydrozone. ओके, यहीं पे एक और देख लीजिएगा, ये सारे डेरिवेटिव हैं, ये सारे ammonia के डेरिवेटिव हैं। जिस तरह से आप लोगों ने ammonia को यहाँ पे देखा था, वैसे ही केवल क्या है, इस जेड की जगह हम लोग बारी-बारी से सब्स्टिट्यूट कर रहे हैं और उनके नाम लिख रहे हैं, जो कि बहुत ही इंटरेस्टेड है, बहुत ही आपके इंपॉर्टेंट है पॉइंट ऑफ व्यू एग्जाम से, एग्जाम के व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, ठीक है। तो अब देखिएगा फिफ्थ नंबर पे देखो ये ammonia है, यहाँ पे अगर हम इसमें एक हाइड्रोजन को रिप्लेस किससे कर दें, फेनिल से, तो देखो उसका नाम क्या होगा, कुछ इस तरह से सी डबल बॉन्ड एन, और यहाँ पे बच्चों क्या जुड़ा था, एन एच, और इसको हम लोग कुछ इस तरह से कर देते हैं ये, ठीक है। यहाँ पे एन एच टू था ना, इस एन के साथ एन एच टू मैंने हाइड्रोजन में जोड़ा था ना, यहाँ से एक हाइड्रोजन को रिप्लेस किया है फेनिल से, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, phenyl hydrazone, phenyl hydrazone, hydrazone. बच्चों बहुत ही इंपॉर्टेंट केसेस हैं ये सारे, ओके। ऐसे ही अगर हम लोग यहाँ पे सिक्स नंबर पे बात कर लूँ कुछ इस तरह से, ध्यान से देखिएगा, C double bond N and N H, और जो ये बेंजीन लगाया था आपने, फेनिल ग्रुप लगाया था, इसमें अगर हम लोग यहाँ पे एन ओ टू इस पोजीशन पर, यानी कि ये वन कह दो, ये टू है, ये थ्री है और ये फोर है, एन ओ टू एक यहाँ पे भी ऐड कर दूं कुछ इस तरह से, ध्यान से देखिएगा एन ओ टू, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, कुछ नहीं, सिंपल लिखेंगे क्या, टू कॉमा फोर। देखो टू एंड फोर, ये हमारा टू नंबर है, टू थ्री फोर, क्योंकि ये हमारा मेन है, वन टू थ्री फोर, तो टू फोर दो है तो डाई क्या हो जाएगा, टू फोर डाई नाइट्रो, और क्या है बच्चों, two four di nitro phenyl, phenyl hydrazone, क्या हो जाएगा, two four di nitro phenyl hydrazone. कोई प्रॉब्लम है? बिल्कुल नहीं होनी चाहिए बच्चों। एक और कंपाउंड आपके एनसीईआरटी में गिवन होगा सेवन नंबर पे, क्या उसको भी लिख लेते हैं। अगर हम लोग इसको किससे सब्स्टिट्यूट कर देते हैं, ध्यान से देखो, मान लो कि आपने अभी क्या देखा था, इस तरह से C single bond double bond N and N H two, यहाँ पे एक हाइड्रोजन को अब की बार हम लोग रिप्लेस कर दे रहे हैं कुछ इस तरह से, C double bond O and N H two, okay, इस तरह से जो ये सब्स्टिट्यूट आपने लगाया है एच की जगह, यहाँ पे एन एच टू था ना, इस एक एच की जगह जो ये सब्स्टिट्यूट लगाया है, इसका नाम बच्चों होता है सेमी, क्या नेम होता है, semicarbazone, semicarbazone, semicarbazone. Okay, तो इस तरह से बच्चों हम लोगों ने क्या देखा है, सिंपली सिंपल सा क्या देखा है कि जो न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन थी हमारी ammonia और उसके डेरिवेटिव की, ammonia ने किस तरह से रिएक्शन किया एल्डिहाइड पर और वहां से किस तरह से फॉर्मेशन हुआ उसके डेरिवेटिव का, यानी कि वाटर का किस तरह से रिमूवल हुआ, मैंने उसकी मैकेनिज्म बताई है आप लोगों को। इसके बाद क्या किया है, जो हमारा डेरिवेटिव पोर्शन था यानी कि जेड था, जेड को हमने डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप से बच्चों सब्स्टिट्यूट किया और उस सब्स्टिट्यूट के बिहाफ पर उनके कुछ इस तरह से नेम होते हैं जो कि खास इंपॉर्टेंट है आपके। ओके, तो बच्चों मैं हम लोगों ने क्या किया है, जितनी भी हमारी केमिकल रिएक्शन थी, केमिकल रिएक्शन का मतलब जो एक टाइप था क्या एडिशन रिएक्शन थी, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन जितनी भी थी हमारी एल्डिहाइड कीटोन्स की, वो मैंने ऑलमोस्ट फिनिश कर ली है। अब बच्चों हम लोग जो नेक्स्ट रिएक्शन पढ़ेंगे वो क्या पढ़ेंगे, रिडक्शन से रिलेटेड, ऑक्सीडेशन से, जिसमें कि ये सारी की सारी रिएक्शन आपकी नेम्ड रिएक्शन होगी जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होगी। बच्चों उन रिएक्शंस को खास करके आपको अच्छे से पढ़ना है। मैंने आप लोगों को बहुत पहले बोला है, जितनी भी आपकी नेम्ड रिएक्शन है उसके लिए आप लोग एक अलग से कॉपी बना लीजिएगा और उसमें डिफरेंट डिफरेंट कलर्स पेन का यूज करिएगा, फिर देखिएगा आपको रिएक्शन कभी भी रटनी नहीं पड़ेगी। एक बार पढ़ लोगे, इसके बाद लास्ट में आपको रिवाइज ही करना पड़ेगा जब आपका एग्जाम होगा। तब तक के लिए बच्चों आप लोग वेट करिएगा नेक्स्ट वीडियो का। Till then thanks and a lot.